अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, dj voice चैनल में वेलकम है आप सब लोगों का। फ्रेंड, ताज़ा तरीन और इम्पोर्टेंट अपडेट आप लोगों से शेयर करेंगे जो कि immigrant से रिलेटेड, यानी कि नाबालिग और जो बालिग का जो सिचुएशन चल रही थी uk में, उसको लेकर बड़ी और ताज़ा तरीन अपडेट uk में high court यानी कि जज की जानिब से बड़ी और ताज़ा तरीन अपडेट जारी हुई है, जो कि इसमें होम ऑफिस को वार्न भी किया गया है। जैसा कि आपको मालूम है कि प्रीति पटेल ने कानून बनाया, फिर उसके बाद होम ऑफिस ने उसको किस तरह से ट्रीट किया, किस तरह से उस पर अमल दरामद का सिलसिला स्टार्ट किया, उस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा लोगों में जो कि नाइंसाफ़ी की गई। तो फ्रेंड, बड़ी और ताज़ा तरीन अपडेट है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को तफसील से और आखिर तक देखिएगा, और अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में दिए गए बेल के ऑप्शन को प्रेस करके ऑल कर दीजिएगा। बढ़ते हैं ताज़ा तरीन अपडेट की जानिब। तो फ्रेंड, अपडेट कुछ यूँ है, जैसा कि हुकूमत की जानिब से, होम ऑफिस की जानिब से तरह तरह की पॉलिसीज़ अपनाई जाती हैं। जैसा कि नाबालिग के लिए भी जो पहले रूल था उसमें काफ़ी ज़्यादा नाइंसाफ़ी की गई, जो कि नाबालिग थे उनको बेनिफिट से महरूम किया गया। फिर उसके बाद से अदालत की जानिब से काफ़ी ज़्यादा उनकी जानिब से केसेस वगैरह दर्ज किए गए और फिर होम ऑफिस और प्रीति पटेल को ये कहा गया कि इनके लिए कोई नया रूल, नया कानून अपनाया जाए जिसके ज़रिए से इनकी शनाख्त का पता चल जाए ये बालिग है या नाबालिग है। तो उस तरह का कानून भी इम्प्लीमेंट, कानून तो आ गया लेकिन उसको अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। तो बहुत जल्द आने वाले दिनों में इम्प्लीमेंट भी कर दिया जाएगा। लेकिन फ्रेंड, आपको बताते चलें कि कोर्ट की जानिब से, जज की जानिब से ये फ़ैसला आया है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि दोबारा इस किस्म का कोई भी केस दर्ज ना हो जो कि नाबालिगों की जानिब से होगा। यानी कि वार्न किया गया होम ऑफिस को कि इस तरह का कोई भी केस दोबारा से दर्ज नहीं होना चाहिए, बल्कि इस पर जो कानून बना दिया गया है, जो नया कानून बनाया है नाबालिग या बालिग को चेक करने से मुतल्लिक, जैसा कि आपको मालूम है कि एक्सरे किए जाएंगे, तो उसको जल्द अज़ जल्द इम्प्लीमेंट किया जाए ताकि ये जो मुश्किलात है, परेशानी है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नाइंसाफ़ी इनको मिली, आइंदा आने वाले दिनों में इस तरह की नाइंसाफ़ी किसी के साथ भी ना की जाए और दोबारा से इस तरह का कोई केस भी दर्ज ना हो। तो फ्रेंड, ये एक बहुत ही बड़ी और ताज़ा तरीन और गुड न्यूज़ ख़ास तौर पर नाबालिग इलीगल immigrants के लिए, जो कि आप लोगों के साथ शेयर करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि कोर्ट की जानिब से, जज की जानिब से बड़ा और अहम फ़ैसला दिया गया। तो फ्रेंड, इंपॉर्टेंट अपडेट थी, आप लोगों को साथ शेयर करना ज़रूरी थी। उम्मीद करते हैं आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।